So what's up guys, welcome back to before purchase, इस वीडियो के अंदर हम डिसकस करेंगे best hair dryers के बारे में, और जर्नली किसी भी hair dryers को purchase करने इस पहले 5 ऐसे बहुत जादे important factor आते हैं, जो कि आपको पता होने बहुत जरूरी है, और अगर आप hair dryers purchase करने का सोच रहें, तो मेरा simple suggestion आपको यह रहेगा, कि आप जो budget है वो at least 1000 रूपीज का जरूर रखें, क्योंकि उसी price category के अंदर आपको best quality के hair dryers देखने के लिए मिल जाते हैं, इस वीडियो के अंदर हम almost सभी price categories को cover करेंगे, और सभी hair dryers के direct links आपको description के अंदर मिल जाएंगे, आप उनको जरूर चेक कर सकते हैं, और अगर आप subscriber न यूज कर पाएंगे, number second important factor यहां पर आता है, आपके hair dryer की cord length, जालतर लोग hair dryer को purchase करने से पहले, उसकी cord length को ignore करते हैं, लेकिन वो एक बहुत जादे important factor होता है, हमारा next factor यहां पर आता है, कि आपका hair dryer है, उसकी जो motor है, वो काफी powerful होनी चाहिए, यानि कि आपके hair dryer के अंदर at cool shot feature या फिर cool shot button का option available है, क्योंकि उसकी help से आप अपने hairs को बहुत कम temperature के air flow में style कर पाएंगे, और finally आपको ऐसे hair dryer को avoid करना है, जिनके उपर आपको one year से कम warranty मिलती है, इस video के अंदर हमने जितने भी hair dryer से include की है, उनकी quality best है, और साथ साथ उन सभी के अंदर आपको at least minimum one year की warranty म आता है, और इसके अंदर आपको दो speed settings मिल जाती है, easy storage के लिए यहाँ पर आपको hanging loop मिल जाता है, और साथ साथ इसकी cord length के बारे में बात करी जाए, तो वो 1.5 meter की है, फिलाल आप इसको purchase कर सकते हैं, सिरफ 700 रूपीज के airbox, और Philips की special बात है कि आपको two years की warranty मिल जाती है, लेकिन इस head rear के अंदर दो चोटे से minor cons है, पहली बात कि यहाँ पर आपको cool shot button का option नहीं मिलता है, और secondly यह head rear travel friendly नहीं है, यानि कि आप इसको fold नहीं कर सकते हैं, लेकिन फिर भी अगर आपका जो budget है 700 रूपीज के आस पास का है, तो आप इसके तरफ जरूर जा सकते हैं, न इसको मिलता है, जो कि overheating से आपके बालों को protect करता है, हैवल्स के इस head rear को फिलाला हम पर्सिस कर पाएंगे 1400 रूपीज के आप रॉक्स, और यहाँ पर भी आपको total 2 years की warranty मिल जाती है, यह head rear आपके लिए value for money option तो जरूर हो सकता है, लेकिन इसके अंदर भी तो चोटे से minor cons ह पहली बात कि यह foldable नहीं है, और secondly इसका जो cool shot feature option है, वो दूसरे head rear के comparison में effective नहीं है, लेकिन अगर आप हैवल्स के brand को पसंद करते हैं, तो आप इसके तरफ जरूर जा सकते हैं, लिस्ट के अंदर number 3 पर यहाँ पर include किया गया है, वेगा की तरफ से आने वाला, वेगा का pro touch head rear, यह head rear 2000 watt की power के साथ में आता है, और special बात है कि हैंपर आपको two speed setting के साथ साथ में two heat settings भी मिल जाती है, वेगा के इस head rear के अंदर आपको cool shot button option भी मिलता है, और वेगा का यह head rear दो अलग-अलग detachable nozzles के साथ में आता है, easy storage के लिए हैंपर आपको hanging loop भी दिया गया है, और आप इसको purchase कर पाएंगे 1800 rupees के एप रॉक्स, और वेगा की तरफ से हैंपर आपको मिलती है total one year की warranty, इस head rear के अंदर आपको अच्छी कासी power मिल जाती है, और इसकी build quality भी काफी जादा decent है, जिर्फ एक minor con is head rear का ही है, कि यह foldable नहीं है, और साथ-साथ इसका जो size है वो दूसर head rear's के comparison में थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन अगर आपको लगता है कि यह तोनों आपके लिए बहुत बड़े major counts नहीं है तो आप इसके तरफ जरूर जा सकते हैं, नमर second पर हमने आप include किया है well की तरफ से आना आला, well का 5439-04 head rear, well का head rear भी 2000 watt की power के साथ में आता है, और इसके इसके लिए आपर आपको hanging loop भी दिया गया है, different attachments के help से आप अपने hairs को different style पर set कर सकते हैं, और फिलाल आप इसको purchase कर पाएंगे 2800 rupees के approach, और well की तरफ से आपर आपको मिलती है total 2 years की warranty, इस product के अंदर सभी useful features available है, build quality भी आपर decent है, लेकिन सिर्फ इसका एक minor को नहीं आजाता ह है कि ये product दूसरे hair dryers के comparison में थोड़ा सा overpriced है, लेकिन अगर आप 3000 rupees एक hair dryer पर spend कर सकते हैं, तो आप इसके तरफ जरूर जा सकते हैं, otherwise आप हमारे number one option को consider कर सकते हैं, जो कि आपर आता है, अगारो के तरफ से अगारो का HD 1120 hair dryer, अगारो का ये hair dryer भी 2000 watt की काफी जादा powerful motor के साथ में आता है, इस hair dryer के अंदर आपको दो speed settings मिलती है, और cool shot feature के साथ साथ में आपको दो अलग-अलग temperature control settings भी मिल जाती है, अगारो के इस hair dryer के अंदर special बात है, कि आपको 2.5 meter लंबी cord length मिलती है, और easy storage के लिए आपको hanging loop भी मिल जाता है, easy cleaning के लिए इस hair dryer के अंदर आपको removable air fitter मिलता है, इस hair dryer के अंदर आपको तीन अलग-अलग attachments मिल जाते है, एक diffuser attachment यहाँ पर include किया गया है, चुकि curly hair के लिए perfectly काम करता है, और second यहाँ पर fast styling के लिए concentrate and nozzle include किया ग इस hair dryer के अंदर almost सभी useful features available है, काफी जादा powerful motor है आपको मिल जाती है और build quality भी इसकी perfect है, लेकिन सिर्फ एक minor con इसका है कि यह foldable नहीं है, लेकिन मुझे ने लगता कि यह बहुत बड़ा major con है क्योंकि यहाँ पर आपको काफी जादा budget friendly price मिल जाता है, सभी links आपको description के अंदर मिल देंगे, आप उनको जरूर चेक कर सकते हैं और इस वीडियो से related अगर आपको कोई भी questions हैं तो वो आप निचे comment करके जरूर बूस सकते हैं